हेलो एवरीबॉडी, सभी साथियों को राम राम, नमस्ते, हाय हेलो, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी ठीक ठाक होंगे, तंदुरुस्त होंगे और आप अपने परिवार के साथ सेफ होंगे। दोस्तों, HSSC CET में Topper बन जाओगे लेकिन आपको नौकरी नहीं मिलेगी यदि आपने ये गलती की। दोस्तों, कुछ गलतियां हैं जो प्रैक्टिकल होती है और आपके साथ हुई भी होगी, जिसकी वजह से आपका सिलेक्शन रहा होगा। दोस्तों, वो क्या गलतियां हैं जिसकी वजह से आपका सिलेक्शन रुकेगा, हंड्रेड परसेंट रुकेगा यदि आपने वो गलती कर दी तो उसका कोई और इलाज ही नहीं है। यदि आप जानना चाहते हैं कि ये क्या गलती है और कैसे आपकी नौकरी आपसे छीन सकती है, आपके हाथ में आई हुई नौकरी, यदि आप Topper बन गए इसका मतलब है कि आपके हाथ में नौकरी आ गई, लेकिन फिर भी नौकरी नहीं मिली क्योंकि आपने गलती करी। वो क्या गलती है यदि आप जानना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। और दोस्तों, यदि आपने अभी तक चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो आप SUBSCRIBE कर लीजिए ताकि आपको सही समय पर सही अपडेट मिलती रहे। वीडियो को LIKE नहीं किया है तो LIKE कर दीजिएगा, आपका एक LIKE मुझे नेक्स्ट इंफॉर्मेशन आप तक पहुंचाने के लिए प्रेरित करेगा। दोस्तों, ये चीज मुझे पता कैसे चली? जैसा कि आपको पता है कि हम पूरे हरियाणा में CET का ऑफलाइन टेस्ट करवाते हैं। क्या करवाते हैं? हमने दो टेस्ट करवाए हैं। इन दोनों टेस्टों में मेरे सामने ये प्रॉब्लम, ये गलतियां बच्चों ने कर रखी है। दोस्तों, मेरे पास बच्चे पहले टेस्ट में बच्चे आए थे दोस्तों, लगभग साढ़े तीन हजार बच्चे टेस्ट में आए थे। दूसरा जो टेस्ट हुआ उसमें लगभग तेरह सौ बच्चे टेस्ट देना आए थे। ये फ्री टेस्ट था, ये आपका पेड टेस्ट था चालीस रुपए में, ठीक है, ये आपका फ्री था। तो और जो CET का जो exam होगा दोस्तों वो दस से पंद्रह लाख बच्चों के बीच में होगा। यहां पे इन बच्चों के बीच में ही मेरे को इसमें लगभग तीन सौ से चार सौ गलत, गलती करी हुई ओएमआर मिली थी और इसमें मेरे को मिली थी लगभग सौ ओएमआर ऐसी थी। यदि HSSC मेरी जगह होता तो आपकी जो ओएमआर है आप Topper बन जाते, फिर भी आप सिलेक्शन नहीं ले पाते। वो क्या गलती है दोस्तों? इसके अलावा दोस्तों, हम टेस्ट नंबर थ्री, थ्री लेने वाले हैं। पूरे हरियाणा में हमारे चालीस से ज्यादा सेंटर बने हुए हैं। उसके लिए रजिस्ट्रेशन करना चाहते हो तो आप कर सकते हो और उसके लिए उसके फायदे क्या होंगे वो आपको अभी पता चल जाएंगे। तो दोस्तों ये देखिए, ये मनीष कुमार है, फादर नेम कुलदीप सिंह है, नरवाना आदर्श लाइब्रेरी में इन्होंने exam दिया था, ठीक है। सोलह अप्रैल को था, था भाई अपना जो CET का टेस्ट नंबर टू था वो सोलह अप्रैल को था। एक तो दोस्तों यहाँ पे देखिए, मैंने पेपर कोड या exam सेट का ऑप्शन दे रखा था, HSSC भी वो सेट पूछती है और अभी CET का जब पेपर होगा उसमें भी आप, आपसे पूछा जाएगा। लगभग दोस्तों 300 बच्चों ने, लगभग 300 बच्चों ने दोस्तों ये जो कोड है ये फिल नहीं कर रखा। किसी ने तो यदि किसी ने तो ब्लैंक ही छोड़ रखा है, किसी ने ऐसे निशान लगा रखा है बी के ऊपर ऐसे। यार जब ये गोला भरने को दिया है, ये टिक मार्क करने के लिए नहीं दिया, ये आपको पूरा ऐसे भरना पड़ेगा, पूरा का पूरा भरना पड़ेगा प्रॉपर तरीके से। ये गलती लोगों ने कर रखी है। यदि आपके भाई 100 में से 80% ठीक हो गए, आप Topper हो गए, 100 में से 80% आपने ठीक कर दिए, आप Topper बन गए, लेकिन आपकी नजर में Topper हुए, जो मशीन है OMR जो मशीन चेक करेगी, मशीन जो OMR check करेगी ना, यदि आपने पेपर कोड नहीं भर रखा होगा तो वो कौन से सेट की आंसर की के हिसाब से आपका पेपर चेक करेगी, तो आपके जो नंबर आएंगे वो जीरो आएंगे। फिर कितने आएंगे? जीरो आएंगे, जीरो आएंगे। यदि आपने पूरा पूरा पेपर सही कर रखा है, आपने अपने आंसर की भी मैच कर ली, लेकिन आपने पेपर कोड नहीं भर रखा, तो दोस्तों आपके नंबर आएंगे जीरो, आप Topper बन जाओगे, लेकिन आपका सिलेक्शन नहीं होगा। ठीक है, एक सबसे बड़ी गलती ये थी। उसके बाद दोस्तों यहां पर दोस्तों रोल नंबर भरने का ऑप्शन दिया गया है। क्या दिया गया है? मैं थोड़ी सी इसको और जूम करता हूं, अब आपको प्रॉपर दिखाई दे रहा होगा। यहां पे रोल नंबर भरने का कॉलम दिया गया है। यहां पे देखिए बारह इकसठ एक सौ सैंतीस, क्या है? बारह इकसठ एक सौ सैंतीस। ये इसने सही भर दिया एक के सामने, बहुत अच्छी बात है। फिर आता है दो, इसने ये सही भर दिया बिल्कुल दो के सामने, ठीक है। उसके बाद में छह, इसने छह के सामने बिल्कुल सही भर दिया। फिर आता है ग्यारह एक एक, दोस्तों इसने किसके सामने भर रखा है? ये तो जीरो के सामने भर रखा है, जीरो के सामने भर रखा है। भरना किसके सामने था? भरना तो इसके सामने था, यहां पे भरना था, लेकिन भर कहां पे रखा है? इसने यहां पे भर रखा है। तो बताइए अब ये रोल नंबर तो जब OMR सीट चेक होगी ना, ये रोल नंबर ये लिखा जाएगा कंप्यूटर में, जो एक्सेल सीट बनेगी, OMR check होती है मशीन से, वो डाटा फिर कंप्यूटर में जाता है अपने आप। जब चेक होती है वहां पे आपके नंबर जाते हैं, सब्जेक्ट वाइज पूरा टोटल स्कोर जाता है, और आपने जो रोल नंबर फिल कर रखा है वो ऑटोमेटिक जाता है। तो आपने रोल नंबर गोड़े के हिसाब से जाता है, तो ये तो बारह साठ जीरो जीरो सैंतीस हुआ, बारह साठ जीरो सैंतीस हुआ, लेकिन आपका रोल नंबर तो बारह इकसठ एक सौ सैंतीस है। आप अपना रिजल्ट सर्च करोगे इसके सामने, लेकिन मशीन ने तो इस OMR पे इस रोल नंबर को दर्शाया है। आप Topper बन जाओगे लेकिन आपका सिलेक्शन नहीं होगा। आपके बेशक भाई सौ परसेंट दिए ना, सौ के सौ सही हो, लेकिन रोल नंबर गलत भर दिया, आपका सिलेक्शन नहीं होगा।
दोस्तों यहाँ पे मेरे पास तो बच्चे आए, एक बार चार हजार आए, एक बार चौदह सौ तेरह सौ आए, इन्हीं में मेरे को इतने बड़े आंकड़े मिल रहे हैं जो बच्चे गलतियां कर रहे हैं। तो ये बताओ CET का जब exam होगा दस से पंद्रह लाख बच्चों के बीच में, तब कितने बच्चे ऐसे होंगे जो ये छोटी छोटी गलतियां कर रहे होंगे, लेकिन ये गलतियां, इनके जो परिणाम है वो बहुत बड़े हैं। समझ रहे हो बात को? और दिखाता हूं आपको, देखिए अभी बच्चा मेरे पास कॉल करके कहता ताऊ जी मेरा रिजल्ट नहीं आया। यहाँ पे देखिए इस बच्चे ने भी वही गलतियां कर रखी है। HSSC भी ऐसे ही ओएमआर देता है दोस्तों, HSSC भी ऐसे ही गोले भरवाता है, HSSC भी ऐसे ही ओएमआर चेक करता है आपकी। लेकिन जब आपने रोल नंबर गलत डाल रखा, गोले गलत भर रखे हैं, तो भाई आपका काम तमाम है। आप बेशक सौ बटे सौ ले आइयो, आपका सिलेक्शन नहीं होगा, आपका ओएमआर चेक ही नहीं होगा, गलत रोल नंबर के लिए वो होगी वो तो ठीक है। आगे और दिखाता हूं, ये देखिए भाई, इसने exam सेट भर दिया, ऊपर अपना रोल नंबर लिख दिया, लेकिन गोले नहीं भरे कि भी भाई, गोले नहीं भरे। जब इस ओएमआर को चेक किया जाएगा, जब इस ओएमआर को चेक किया जाएगा ना, रोल नंबर में क्या आएगा? जीरो आएगा। इस ओएमआर का रोल नंबर मशीन क्या बताएगी? जीरो बताएगी। क्या बताएगी? जीरो बताएगी। आप बेशक भाई इसमें सौ बटे सौ ले आना, आपने आंसर की से मैच कर लिया, क्या है, आंसर की से मैच कर लिया, लेकिन दोस्तों आपने रोल नंबर तो नहीं भर रखा, आपने आंसर की तो चेक कर ली, हाँ भाई मेरे सौ बटे सौ बढ़ रहे हैं, और फिर जब आपका नाम नहीं आएगा आप क्या करोगे? HSSC ने गलती कर रखी है, HSSC ये है या ताऊ वो है, क्योंकि ताऊ के पेपर में भी ऐसा हो रहा है भाई। ताऊ जब ये पूरे हरियाणा में पेपर ले रहा है, जब आप मेरे पास बहुत सारे लोगों ने COMMENT भी कर रखे हैं, ताऊ मेरी ओ मेरा रिजल्ट नहीं आया, मेरा रोल नंबर नहीं आया, भाई तो उसमें सबसे बड़ी कमी यही है, आपने गोले नहीं भर रखे होंगे। गोले भर रखे हैं तो आपने जिस चीज के सामने गोले भरने चाहिए उस चीज के सामने गोले नहीं भरे। आपका, आपके हिसाब से तो आपके अस्सी बनते हैं, लेकिन भाई मशीन ने तो वहां पे जीरो दिखा दिया, या फिर गलत रोल नंबर आपको हमें मिल गया क्योंकि आपने गोले गलत भर रखे हैं। HSSC में ये गलतियां करते हो, बार बार गलतियां करते हो, और इसकी वजह से आपका सिलेक्शन रुकता है, हर बार रुकता है, आगे भी रुकेगा। इसका एक समाधान क्या है? अब यदि आप इसका समाधान देखो तो समाधान क्या होता है दोस्तों इस चीज का समाधान होगा दोस्तों ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करके, ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करके, ओएमआर पे जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करोगे, जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करोगे, ये जो गलतियां है दिखने में छोटी सी है, लेकिन इसके जो परिणाम है आपने देख लिया होगा। जब आपका रोल नंबर वहां पे मशीन जीरो उठाएगी, आपने सौ कर रखे हैं, फिर भी वो तो जीरो का रोल नंबर का रिजल्ट दिखाएगी, आपके सौ है, आपका रिजल्ट नहीं दिखाएगी।
ठीक है, तो प्रैक्टिस आपको करनी पड़ेगी। और एक चीज और एक चीज और आई थी मेरे सामने, मैं आपको बता देता हूं। जैसे भाई आपका गोला ये है, ओएमआर में क्या है, आपका गोला ये है। जब आप ओएमआर फिल करते हो तो कैसे करते हो, यदि आपने ऐसे कर दी ओएमआर फिल, यदि आपने ऐसे ओएमआर फिल कर दी ना, यदि आपने ऐसे ओएमआर फिल कर दी तो भाई ये आपका गलत है। आपने उत्तर सेलेक्ट सही कर लिया लेकिन गोला आपने प्रॉपर नहीं भरा तो आपका रिजल्ट नहीं आएगा। ठीक है, तो दोस्तों ये वो गलतियां हैं जिनकी वजह से आप Topper भी बन सकते हो अपने हिसाब से, आपने आंसर की चेक कर लिया, आप Topper बन गए, लेकिन HSSC की नजरों में Topper नहीं हो, आप डफर हो HSSC की नजरों में। यदि आप ये गलती कर रहे हो, मशीन आपका रोल नंबर चेक, आपका रिजल्ट चेक नहीं करेगी, आपके ओएमआर चेक नहीं करेगी, जिसके परिणाम हुए आप, आप नौकरी से वंचित रह जाओगे। सीधी सी बात यह है। और इसका समाधान मैंने आपको बता दिया कि प्रैक्टिस जितनी ज्यादा करोगे आप, ओएमआर लेके आओ अपने मार्केट से कहीं ना कहीं से, और उसको प्रॉपर बैठ के आराम से, जैसे exam में बैठते हो उस तरीके से बार बार जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करोगे उतने ही ज्यादा चांसेस आपके उस कमियां जो आपकी ये गलतियां होती है ये दूर हो जाएगी। ठीक है, और यदि आप CET टेस्ट 3 जो कि पूरे हरियाणा में होने वाला है, यदि आप उसके रजिस्ट्रेशन करना चाहते हो, चालीस रुपए फीस है, आप ऐप के ऊपर जाके रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। आपके नजदीकी शहर में हमारा सेंटर है, वहां पे प्रॉपर HSSC जैसे exam लेती है नौकरियों के, वैसे ही exam की फीलिंग आपको आएगी, उसी तरीके से आपको बिठाया जाता है, उसी तरीके से उतना ही टाइम दिया जाता है। ठीक है, और ओएमआर के ऊपर आपका ये टेस्ट होने वाला है। ठीक है जी, तो और इस शनिवार को नहीं है, अगले शनिवार को है। ठीक है, इस शनिवार को नहीं है, एक तो ये शनिवार आएगा अभी दो तीन दिन के बाद में, उसको नहीं है, उससे अगली बार है। लेकिन इसके जो रजिस्ट्रेशन है वो इस शनिवार को बंद हो जाएंगे, रजिस्ट्रेशन इस शनिवार को बंद हो जाएंगे, exam अगले शनिवार को है। ठीक है, और इसमें फायदा क्या होगा, एक तो आप जो प्रैक्टिस करोगे ओएमआर सही फील करोगे, आपको ये फायदा होगा। उसके बाद में आपको पूरे हरियाणा लेवल पे आपकी रैंकिंग पता चलेगी कि आपकी तैयारी कितनी है। उसके बाद में सब्जेक्ट वाइज, सब्जेक्ट वाइज आपका एनालिसिस किया जाएगा कि मैथ में कितने नंबर आए, हिंदी में कितने नंबर आए। उसके बाद इससे क्या होगा, आपको पता चलेगा कि आपकी हिंदी में तैयारी कम है या मैथ में तैयारी कम है, कौन सा सब्जेक्ट पे आप, आपको ज्यादा जोर लगाना है, तो कौन सा थोड़ा ढीला छोड़ना है। ये सारी चीजें आपको इससे होने वाली है। ठीक है, और बहुत सारे बच्चे इसमें अपीयर होते हैं हर बार, आप भी इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। दोस्तों मात्र चालीस रुपए टेस्ट की फीस रहने वाली है। ठीक है, तो ये था पूरा मामला भाई, आपको समझ में आ गया होगा प्रॉपर। और यदि गलतियां करनी है ना तो आप इन प्रैक्टिस में ही कर लो, रियल exam में गलती मत कर देना। रियल exam में गलती करोगे उसके परिणाम आपने मैंने बता दिया कि कैसे होने वाले हैं, ठीक है। आज की इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद। भगवान करे आप सभी का समय शुभ रहे।